नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। आखिरकार वो घड़ी आ ही गई जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था। जी हां, कल शुक्रवार 19 अप्रैल से लोकसभा का सबसे बड़ा पर्व शुरू हो रहा है। लोकसभा चुनावों के लिए मतदान शुरू हो रहा है। वहीं चुनावों के बीच मतदान से पहले पर्यावरण पर देश भर में काम करने वाले 70 से ज्यादा संगठनों ने वोटर से अपील की है। उन्होंने वोटरों को जागरूक करने के लिए कहा है कि भविष्य, साफ हवा और पानी के लिए वोट करें। अपील करते हुए इन संगठनों ने कहा कि हमारा देश इस वक्त ग्लोबल वार्मिंग, जलवायु परिवर्तन यानी ClimateChange, जल संकट, बारिश की कमी और अधिकता, ग्लेशियरों का पिघलना और प्रदूषण का सामना कर रहा है। हाल ही में आई रिपोर्ट में पता चलता है कि देश की स्थिति पर्यावरण और बदलते मौसम के लिहाज से बद से बदतर होती जा रही है। हवा लगातार खराब हो रही है, ग्रीन हाउस उत्सर्जन बढ़ रहा है, ग्राउंड वाटर में कमी आ रही है, धीरे धीरे पानी का स्तर कम होता जा रहा है, नदियां प्रदूषित और सूखती जा रही हैं, कूड़े के पहाड़ बढ़ते ही जा रहे हैं। आपको बता दें कि इन संगठनों में पीपल फॉर अरावली, लद्दाख बचाओ, youth for Himalaya climate front, Uttarakhand का वन गुज्जर ट्राइबल युवा संगठन, महाराष्ट्र का अजनी वन बचाओ, उत्तर प्रदेश की रॉबिनहुड आर्मी, झारखंड किसान परिषद, हिमाचल प्रदेश का एंडेंजर्ड हिमालय, अखिल भारतीय भारत जल पोर्टल जैसे 70 से ज्यादा संगठन शामिल हैं। इन संगठनों के मुताबिक कुछ ही सालों के दौरान भारत में पर्यावरण और प्रकृति की रक्षा करने वाले कई अहम और बहुत जरूरी कानूनों को जन विरोध के बावजूद बदलाव कर कमजोर किया गया है। हिमालय और अरावली के जंगल, नदियां, पहाड़ और रेगिस्तान के अलावा मध्य प्रदेश और पूर्वी भारत में हसदेव जंगल और अन्य निकोबार द्वीप समूह और पश्चिमी घाट में रेन फॉरेस्ट का दोहन बढ़ता जा रहा है। उनको लगातार एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। ये दोहन या एक्सप्लॉइटेशन बांध परियोजनाओं, कोयला खनन, पत्थर और रेत खनन और रियल एस्टेट के लिए किया जा रहा है। जरूरत से ज्यादा प्राकृतिक संसाधनों का इस्तेमाल किया जा रहा है। 70% भूजल स्रोत, ग्राउंड वाटर सोर्स सूख चुके हैं। बता दें इनके रिचार्ज होने की क्षमता 10% कम हो गई है। चेन्नई, बेंगलुरु जैसे शहर पानी की कमी से जूझ रहे हैं। आईक्यू एयर की रिपोर्ट ने देश को तीसरा सबसे प्रदूषित देश घोषित किया है। बता दें दुनिया के 50 प्रदूषित शहरों में 42 भारत के ही देश हैं, प्रदेश हैं। इन संगठनों की राजनीतिक पार्टियों से मांग है कि पर्यावरण और वन अधिनियमों जैसे वन संरक्षण संशोधन आदि को बदला जाना, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, जैव विविधता अधिनियम, वन अधिकार कानून, मूलवासी समुदाय के अधिकारों को बनाए रखने वाले सभी कानूनों को पूरी तरह से लागू करना, सभी वेटलैंड को वेटलैंड रूल्स 2010 के तहत नोटिफाई करना, सूख चुकी सभी नदियों, झीलों, तालाबों और दूसरे वाटर बॉडीज को पुनर्जीवित करना, हिमालय, अरावली और पश्चिमी घाटों में नदियों को जोड़ने और बांध बनाने, विस्फोट करने, सुरंग बनाने और पहाड़ों को काटने वाले सभी प्रोजेक्ट्स पर रोक और उनकी इंपैक्ट असेसमेंट की स्टडी की जाए।
पहाड़ों पर माइनिंग रोकने के लिए तुरंत प्रभाव से अल्टरनेटिव बिल्डिंग मटेरियल्स की पॉलिसी लागू की जाए। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स को सख्ती से लागू किया जाए। एसटीपी और ईटीपी से सीवेज और गंदे पानी को साफ करके उसे दोबारा इस्तेमाल किया जाए। उनका कहना है कि भारत में विकास की परिभाषा को बदलने की जरूरत है। प्राकृतिक संसाधनों की कीमत देकर विकास नहीं होना चाहिए। इससे प्राकृतिक सिस्टम का नाश होने के बाद जल असुरक्षा और वन्य जीवों के भविष्य पर खतरा बढ़ रहा है। हिमालय, अरावली, पश्चिमी और पूर्वी घाटों, तटीय क्षेत्रों, वेटलैंड, नदी घाटियों, मध्य भारतीय और उत्तर पूर्वी वन क्षेत्रों में सामुदायिक आजीविका की सुरक्षा को ध्यान में रखा जाए। इन प्राकृतिक इलाकों में कॉरपोरेट शोषण पर रोक लगा दी जाए। सभी स्थानीय और राष्ट्रीय विकास संबंधी फैसले की प्रक्रिया में समुदाय और नागरिक समाज को केंद्रीय रूप में शामिल किया जाए। ग्राम सभा की सहमति के बिना वन भूमि और खेती की भूमि का लैंड यूज ना करा जाए। संगठनों के मुताबिक इन सब बातों का वोटर अपना कीमती वोट देने से पहले खास ध्यान रखें। आपके इस मुद्दे को लेकर क्या विचार हैं, हमें कमेंट सेक्शंस में जरूर बताएं। धन्यवाद।